गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम करने जा रहे हैं अनेकार्थी अकॉर्डिंग टू न्यू पैटर्न, जो इस बार हमारे एग्ज़ाम हो रहे हैं और जो हमारे एमसीक्यू आने वाले हैं, ठीक है। तो नाउ स्टार्ट। नंबर वन है हमारा अनेका अर्थ शब्दों का विस्तृत ज्ञान। जैसे कनक है, कनक को और क्या बोलेंगे? गेहूँ, धतूरा, सोना, खजूर, ठीक है। और उत्तर है, उत्तर का मतलब है जवाब, उत्तर, दिशा, प्रतिकार। मतलब आपने तीन वर्ड याद कर लेने हैं इसके, जो भी इसका है तीन वर्ड याद कर लें। चक्कर, पहिया, कुम्हार का चाक, चक्की चक्कर, सुदर्शन चक्कर और फेरा, ठीक है। काल का मतलब होता है समय, अंत, क्रियाओं को सूचित करने वाला शब्द। कर मतलब टेस्ट, टैक्स, हाथ, किरण, सूंड। वंश मतलब कुल और बांस। अर्थ मतलब कारण, मतलब प्रयोजन, इच्छा। पतंग मतलब पंछी, सूर्य, विशेष प्रकार का कीड़ा। फल, लाभ, परिणाम, प्रयोजन। भाग मतलब हिस्सा, हिस्सा या पे आना हिस्सा, हिस्सा, भाग्य और थोड़। कुल का मतलब होता है वंश, सभी, सारा। बोझ, भार, भारी वस्तु, कार्यभार। धूप, पूजा के लिए प्रयोग, धूप पूजा के लिए प्रयोग की जाने वाली धूप और सूर्य की धूप, ठीक है। चंदा, चांद, सार्वजनिक कार्य हेतु दी गई आर्थिक सहायता। और नाक मतलब सांस लेने या सूंघने की इंद्रा या घड़ियाल। बाल का मतलब तो बालक या केस। मंगल शुभ सौर जगत का एक ग्रह है, ठीक है। गुरु बड़ा, आचार्य, ब्रह्मपति, बृहस्पति, दो मात्राओं का अक्षर। आगे है घन, बादल, घना, बहुत बड़ा और हथौड़ा, बहुत बड़ा हथौड़ा। अंक, गोद, भाग्य, अध्याय और संख्या, ठीक है। इस इसके अकॉर्डिंगली हमारे एमसीक्यू क्या बनते हैं वो हम नीचे देखेंगे। निम्नलिखित विकल्पों में से कनक का अनेकार्थी शब्द क्या होगा? बेटा अगर आपने ये लर्न किया तो ये आप इजीली कर लोगे। जैसे कनक को और गेहूं भी बोलते हैं, ठीक है, और सोना भी बोलते हैं। कनक को क्या बोलते हैं? सोना और गेहूं। इसके बाद हमारा आता है नेक्स्ट, तो ये है हमारा नेक्स्ट पेज। जैसे घोड़ा, घोड़े का को और क्या बोलेंगे? घोड़े को अश्व, शतरंज का मोहरा भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे टिक लगा दो बी पर। फिर है काल, काल का समय और अंत, काल का क्या होगा? समय और अंत, ए पे टिक लगा दो। फिर घन, घन का मतलब क्या होता है? ये होता है बादल, बादल और घना, ठीक है। इसके बाद है तीर, तीर का मतलब होता है किनारा और बाण, तीर का मतलब किनारा और बाण, ए, ठीक है। अगर आगे है हमारा सिक्स उत्तर, मतलब जवाब और उत्तर दिशा, ठीक है। इसके बाद कुल, वंश और शारा। और अर्थ का, का अर्थ का होगा हमारा, ये करेंगे हम कारण और इच्छा, ठीक है। कल का मतलब होता है बीता हुआ दिन या मशीन, बीता हुआ दिन या मशीन। और धूप का जो सूर्य की धूप और ये वाला दूसरी धूप। चक्कर का मतलब होता है पहिया और चक्की, ठीक है बेटा, इसका मतलब होता है पहिया और चक्की। और नाक का मतलब होता है, नाक का मतलब होता है गौरव, गौरव की बात या सूंघने वाली इंद्रियाँ, मतलब जैसे हमारी ज्ञान इंद्रियाँ पाँच, ठीक है, तो हमारा आएगा ए। आगे है बेटा वाक्य शुद्धि बनाना हमने, जैसे वाक्य शुद्धि, वह चल गया, वह चले गए, तुम बेफजूल बोल रहे हो, तुम बेफजूल बोल रहे हो, तुम बेफजूल बोल रहे हो, तुम फजूल बोल रहे हो। लड़के ने पत्थर लिखा, लड़के ने पत्थर लिखा, लड़का ने, लड़का है ना, लड़का ने पत्थर लिखा, लड़के ने पत्थर लिखा। बंदर छत में बैठा है, बंदर छत पर बैठा है, में नहीं होता पर होता है। महात्मा लोग पधारे हैं, महात्मा पधारे हैं। रानी युद्ध में वीरता के साथ लड़ी, रानी युद्ध में वीरता से लड़ी। पीतल रस, पी, पीतल रस सस्ती हो गई है, पीतल सस्ती हो गई है, पीतल सस्ता हो गई है, पीतल सस्ता हो गया है, क्योंकि पीतल जो है लिंग नहीं है, स्त्री लिंग नहीं है, ठीक है, पुल्लिंग है। दो व्यक्ति के लिए खाना बना है, दो व्यक्तियों के, अगर दो है तो यहाँ पे व्यक्ति एक कैसे हो सकता है? तो आपने छोटी छोटी बातों को ध्यान में ज़रूर रखना है। दो व्यक्तियों के लिए खाना बना है, ठीक है। उसने उसने भूख लगी है, उसको भूख लगी है। पानी गिर गई है, पानी गिर गया है।
आगे है, दुष्टों के डर से डरो मत, दुष्टों से डरो मत। प्रतिरोज दांत साफ करो, प्रतिदिन दांत साफ करो। कैसा निकम्मा नौकर पाले पड़ा है, कैसा निकम्मा नौकर पल्ले पड़ा है, ठीक है। मेरा रुमाल अपनी जेब में है, मेरा रुमाल मेरी जेब में है, क्योंकि रुमाल की थोड़ी जेब होती है, अपनी होएगी ना। एडिसन प्रसिद्ध विज्ञानी था, एडिसन प्रसिद्ध वैज्ञानिक था। लड़के पढ़ रहे हैं, लड़के पढ़ रहे हैं, लड़के यहाँ पे रो है, यहाँ पे ये वाला रो है। स्लेट में लिखो, स्लेट पर लिखो। मेरा ध्यान मेरे मित्र में था, मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर था। मेरा ब्रदर आया है, मेरा भाई आया है। आप गृह प्रवेश पर निमंत्रित हैं, आप गृह प्रवेश पर निमंत्रित हैं, आप गृह प्रवेश पर आमंत्रित हैं। निमंत्रित नहीं होता, आमंत्रित होता है, ठीक है। इसके हिसाब से हमारा जो है वो शुद्ध वाक्य हमने लिखना है। जैसे निम्नलिखित में शुद्ध चुनना है। जैसे ये हमारा है, वह बुधवार के दिन को आया, वह बुधवार को आया, वह बुधवार के दिन को आया, वह आया बुधवार को, तो हमारा सी होएगा, ठीक है। वह बुधवार को आया, आएंगे या आया। इसके बाद हमारा है जे वाला। जैसे जयशंकर प्रसाद बहुत अच्छे कहानीकार थे, जयशंकर प्रसाद बड़े अच्छे कहानीकार थे, जयशंकर प्रसाद बड़े अच्छे कहानीकार थे, कहानीकार थे जयप्रसाद अच्छे बड़े। तो इसमें हमने कौन सा लिखना है, ए। जयप्रसाद, जयप्रसाद, जयशंकर प्रसाद बहुत अच्छे कहानीकार थे, ए, ठीक है। आगे है महात्मा लोग पधारे हैं, महात्मा पधारे हैं, पधार रहे हैं, महात्मा पधार रहे हैं, पधार रहे हैं महात्मा, इसका मतलब है सी। आगे है वह रविवार को तुम्हारे घर आएगा, वह रविवार के दिन तुम्हारे घर आएगा, वह रविवार को तुम्हारे घर पर आएगा, वह तुम्हारे घर आएगा रविवार को, तो ये हमारा ए है। आगे है हमारा लड़के ने पत्र लिखा, लड़के पत्र को लिखा, लड़के ने पत्र लिखा। फिर है हमारा मेरे को स्कूल जाना है, मुझको स्कूल जाना है, मुझे स्कूल जाना है, बी।
ठीक है, ये आपने ध्यान से पढ़ना, एक एक वर्ड पढ़ना ताकि आपको जैसे साउंड को भी सुनने में अच्छा लगे, जो वर्ड वही राइट होता है, जो बोलने में भी इजी हो। पुलिस के द्वारा चोरों का पीछा किया गया, ये ठीक है, पुलिस के द्वारा चोरों का पीछा किया गया। दो व्यक्तियों के लिए खाना बना है, ये भी ठीक है, दो व्यक्तियों के लिए खाना बना है। पेड़ों पर मत चढ़ो, पेड़ों से ना चढ़ो, पेड़ पेड़ों में मत चढ़ो, ना चढ़ो पेड़ पे, तो आपका आंसर है पेड़ों पर मत चढ़ो। फिर है हमारा हरे, हमें हरी सब्जियां खाने चाहिए, खाने चाहिए, हमें हरी सब्जियां खानी चाहिए, तो इसका मतलब है ये हमारा हो जाएगा हरी सब्जियां खानी है हमको, हमें हरी सब्जियां खानी चाहिए, हमको हरी सब्जियां खानी चाहिए। और ये देखो यहाँ पे हमको है ना, तो यहाँ पे हमें है, तो इसका मतलब ये राइट है। ठीक है, आगे है ये कापियाँ किसकी है, कापियाँ से ये किसकी है, तो ये कापियाँ किसकी है, ये वाला है। बोलने में जो इजी वर्ड हो, जो सुनने में भी ठीक हो और बोलने में भी इजी, मतलब अच्छा आसानी से बोला जाए ना, तो वो वर्ड सही होता है। ये इस बात का ध्यान रखना आपने। तो बेटा नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसका जो आगे आने वाले हैं पैराग्राफ। मोस्टली हमारी ये बुक कंप्लीट हो जाएगी, तो एक दो दिन में हो जाएगी। तो आपने अच्छी तरह से इसको रीड कर लेना है, अच्छे नंबर लेने हैं। Take care.